Hello friends, my name is Preeti. आप देख रहे हैं exam ten YouTube channel. Friends, आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं ज्योग्राफी चैप्टर वन का पार्ट फोर। आप लोग सोच रहे होंगे कितने ज़्यादा पार्ट्स क्यों बन रहे हैं, क्योंकि देखिए ज्योग्राफी है, एक बार में सब पढ़ना हो अगर सब एक साथ ही तो बुक आप पढ़ ही लेते हैं, अगर समझ के पढ़ना है तो लेक्चर की ज़रूरत होती है। इसलिए हम लोग स्लोली स्लोली और अच्छे से क्लास पढ़ेंगे, जिससे क्या हो हमें लर्न भी होता जाए। तो आज जो हमारा टॉपिक होगा, ये हमारा टॉपिक होगा कि भारत में आपको पता है कि उनतीस राज्य हैं और सात केंद्र शासित प्रदेश हैं। अब ये उनतीस राज्यों का गठन कब हुआ है, इन राज्यों का गठन, जैसे अगर हम लोग कश्मीर की बात करें तो कब हुआ, उन्नीस सौ सैंतालीस को, ठीक। तो इसी तरह इन राज्यों का गठन कब हुआ है, तो पहले मैं सोच रही थी सिर्फ आपको गठन और राजधानी पढ़ा दूं, फिर मैंने ये सोचा कि क्यों ना इसमें जो इस समय सीएम है उनके बारे में पढ़ा दूं, ठीक। तो यह 20 अगस्त को यह वीडियो 20 अगस्त 2018 को आ रहा है, तब तक बाद में कोई कमेंट ना करे कि मैडम सीएम ये नहीं है, राज्यपाल ये नहीं है, ठीक। बाद में आप लोग मत कमेंट करिएगा, 20 अगस्त तक ये वैलिड है, इसके बाद जो चेंज होगा, वैसे सीएम इतनी जल्दी नहीं बदलते हैं, ठीक। तो आप लोग अपडेट हो जाइएगा। आइए शुरू करते हैं। पहला है हमारा जम्मू एंड कश्मीर की स्थापना कब हुई थी, तो जम्मू कश्मीर की स्थापना हुई है 26 अक्टूबर 1947। कब हुई है? 26 अक्टूबर 1947। अगर इसकी राजधानी की बात करें, जम्मू कश्मीर के राजधानी की बात करें तो इसकी दो राजधानियां, एक ग्रीष्मकालीन राजधानी, एक शीतकालीन। ग्रीष्मकालीन की बात करें तो श्रीनगर में है, शीतकालीन की बात करें तो जम्मू में है, ठीक। अब देखिए कैसे याद करेंगे, ग्रीष्री, ग्रीष्री, ठीक। तो ग्रीष्मकालीन राजधानी कहाँ है? श्रीनगर, और शीतकालीन कहाँ है? जम्मू। जब शीत पड़ेगा तो क्या होगा, लोग जम जाएंगे, इसलिए शीतकालीन राजधानी कहाँ है? जम्मू में है। अगर हम लोग बात करें, अब देखिए जम्मू कश्मीर में तो सीएम तो होते नहीं, यहाँ पे राज्यपाल का शासन होता है। तो यहाँ के राज्यपाल हैं सत्यपाल मलिक। जम्मू कश्मीर के राज्यपाल कौन है? सत्यपाल मलिक। और जम्मू कश्मीर की अगर हम लोग बात करें तो संविधान में इसे विशेष राज्य का दर्जा दिया गया है, मतलब आर्टिकल आर्टिकल के द्वारा, आर्टिकल 370 के द्वारा जम्मू कश्मीर को विशेष राज्य का दर्जा दिया गया है, ठीक। तो जब हम लोग आर्टिकल 370 पढ़ेंगे तो सब डिटेल में जान लेंगे कि क्यों आखिर और जो state है, यूनियन state है, उनको नहीं दिया गया, सिर्फ जम्मू कश्मीर को क्यों दिया गया, तो बताते हैं आपको बाद में। अब देखिए इसमें एक चीज हम लोगों ने और ऐड कर लिया है कि जो भी Static GK के पोर्शन होते हैं, लाइक झील कौन सी है, जैसे जम्मू कश्मीर से रिलेटेड जो मतलब बहुत से क्वेश्चन होते हैं जो वनडे से लेकर पीसीएस सभी एग्जाम में अक्सर पूछे जाते हैं। अब झील वाले चैप्टर में तो आपको पढ़ाया ही जाएगा, लेकिन यहाँ भी एक बार अगर आपको पढ़ा दिया जाएगा तो कम से कम आपको इतना पता रहेगा कि ये पर्टिकुलर state में है।
तो देखिए, भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी है? वुलर झील। ये कहाँ पे है? जम्मू में है। और बहुउद्देशीय परियोजना, अब इसका नाम बहुउद्देशीय परियोजना है, नदी घाटी परियोजना क्यों नहीं? बहुउद्देशीय इसलिए कि इससे सिंचाई भी होता है, जल की आपूर्ति भी होती है, इसके कई उद्देश्य हैं, इस वजह से इन्हें क्या कहा जाता है? बहुउद्देशीय परियोजना है। तो जम्मू कश्मीर में बहती है चिनाब नदी, जिसपे सलाल, बगलिहार और दुलहस्ती तीन परियोजनाएं हैं। किस पे? चिनाब नदी पे। उसके बाद अगर हम लोग झेलम की बात करें तो तुलबुल और उरी परियोजना किस पे है? झेलम नदी पर है। जम्मू कश्मीर में ही है हमारा शालीमार बाग और डल झील। अब चलिए आपको जम्मू कश्मीर घुमा भी देते हैं। ये देखिए, ये जो पूरा रीजन है, ये आप देख रहे हैं, ये क्या है? जम्मू एंड कश्मीर है। ये पूरा आप इंडिया का मैप देख रहे हैं और इसमें ये पूरा रीजन क्या है? जम्मू कश्मीर है। और यहाँ पे क्या है? श्रीनगर राजधानी कौन सी है? ग्रीष्मकालीन। और जम्मू कौन सी है? शीतकालीन। ठीक, तो चलिए आपने जम्मू कश्मीर घूम लिया, अब आते हैं अगले टॉपिक पे। आप लेके चलते हैं आपको हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश की बात करें तो इसकी स्थापना हुई है 25 जनवरी 1971। ठीक, 25 जनवरी 1971 को हिमाचल प्रदेश का गठन हुआ है। और इसकी राजधानी कहाँ है? शिमला और धर्मशाला। धर्मशाला भी एक दो साल में आया है, इसके पहले क्या इसकी राजधानी क्या है? शिमला भी है। शिमला और धर्मशाला दोनों हिमाचल प्रदेश की राजधानी है। ठीक, और यहाँ के मुख्यमंत्री कौन है? जयराम ठाकुर हैं। हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है? जयराम ठाकुर। Static GK में कौन कौन से क्वेश्चन बन सकते हैं? तो देखिए इसको काट दीजिए क्योंकि भाखड़ा नांगल बांध कहाँ पे है? पंजाब में है। यहाँ पे देखिए पीर पंजाल श्रेणी पर है इनका। रोहतांग दर्रा कहाँ पर है? हिमाचल प्रदेश में। रोहतांग दर्रा कहाँ है? हिमाचल प्रदेश में। सिपकिला दर्रा भी हिमाचल प्रदेश में है और यह जास्कर श्रेणी में। अब ये जो श्रेणियां होती हैं इनके बारे में हम लोग पढ़ेंगे, एक दो क्लास लेने के बाद यही टॉपिक आने वाला है हमारा। ठीक, और बड़ा लाचा दर्रा, ये तीनों कहाँ पे हैं? हिमाचल प्रदेश में। सिपकिला दर्रा से क्वेश्चन आता है कि कौन सा दर्रा है हिमाचल प्रदेश में जो शिमला को तिब्बत से जोड़ता है? तो सिपकिला दर्रा। ठीक, सिपकिला दर्रा किसको जोड़ेगा? शिमला को तिब्बत से। बड़ा लाचा दर्रा किसे जोड़ता है? तो लेह को मंडी से जोड़ता है। और इनकी श्रेणियां कौन सी है? देखिए बड़ा लाचा और सिपकिला दोनों जास्कर श्रेणी में है, जबकि रोहतांग दर्रा पीर पंजाल श्रेणी में है। देख लेते हैं कहाँ हिमाचल प्रदेश। ये देखिए जम्मू कश्मीर के ठीक नीचे है हमारा हिमाचल प्रदेश। ठीक, और इसकी राजधानी कहाँ है? शिमला है। ठीक, आइए बात करते हैं अगला पंजाब है। अगला हमारा क्या है? पंजाब। पंजाब की स्थापना कब हुई थी? तो 1 नवंबर उन्नीस सौ छाछठ। क्या इसके पहले पंजाब एग्जिस्ट नहीं करता था? ऐसा नहीं है, राज्यों का पुनर्गठन हुआ था उसका ये डेट है। इसके पहले भी पंजाब एग्जिस्ट करता ही था। ठीक, तो अब देखिए पंजाब की राजधानी कहाँ है? चंडीगढ़। और यहाँ के सीएम हैं अमरिंदर सिंह। पंजाब के सीएम कौन है? अमरिंदर सिंह। अब देखिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्या हमारे लिए, तो सबको पता है कि स्वर्ण मंदिर कहाँ पे है? अमृतसर में है। पंजाब के अमृतसर में क्या है? स्वर्ण मंदिर है, इंपॉर्टेंट है। और ये पंजाब में ही है हमारा हरिके बैराज। क्या है? हरिके बैराज किस नदी पर? सतलज और ब्यास नदी के संगम पर है हरिके बैराज। और यहीं पर है सबसे ऊंचा बांध भाखड़ा बांध। कौन सा है? भाखड़ा। ठीक, जो हमने ऊपर अभी कट किया कि हिमाचल प्रदेश में लिखा गया था, वो कहाँ पे है? पंजाब में है। देख लेते हैं पंजाब कहाँ पे है। अब ये देखिए हिमाचल प्रदेश के ठीक बगल में क्या है? पंजाब है। ठीक, हिमाचल प्रदेश के ठीक बगल में क्या है? पंजाब। नेक्स्ट बात करते हैं हरियाणा की। हरियाणा की अगर बात करें तो इसकी स्थाप, इसका स्थापना वर्ष है एक नवंबर उन्नीस और हरियाणा की भी राजधानी कहाँ है? चंडीगढ़। यहाँ के सीएम कौन है? मनोहर लाल खट्टर। हरियाणा से आपको याद आया होगा कि हरियाणा में बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की ब्रांड एम्बेसडर कौन है? साक्षी मलिक। ठीक, और यहीं पे हरियाणा गवर्नमेंट क्या कर रही थी? पेड़ लगाने के लिए बच्चों को पचास पचास रुपए दे रही थी आने वाले तीन साल में, हर तीन महीने पे इन्हें पैसे दे रही थी। ठीक, तो हरियाणा में क्या इंपॉर्टेंट है? अब आपने सुना होगा हिस्ट्री का पोर्शन कि पानीपत का युद्ध इंपॉर्टेंट है, हमेशा क्वेश्चन आता है। तो पानीपत जो है यह हरियाणा में ही पड़ता है। पानीपत कहाँ पड़ता है? हरियाणा में। 1526 ईस्वी में बाबर और इब्राहिम लोदी के मध्य हुआ था पानीपत का प्रथम युद्ध। और 1556 में हुआ था, पंद्रह सौ छप्पन में हुआ था अकबर और हेमू के बीच पानीपत का द्वितीय युद्ध। और यहीं पे है इब्राहिम लोदी का मकबरा। ठीक, तो हमारे काफी क्वेश्चन तैयार होते जा रहे हैं Static GK के, तो आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आएगा। ठीक, आइए बात करते हैं नेक्स्ट है हमारा उत्तराखंड। हरियाणा भी देख लेते हैं मैप में, नहीं तो आप लोग कहेंगे दिखाया नहीं। ये देखिए पंजाब के ठीक नीचे क्या है? हरियाणा। और यहाँ अगर आप capital की बात करेंगे तो capital देखिए क्या दिया है? चंडीगढ़ दिया है, क्योंकि पंजाब और हरियाणा दोनों की capital सेम है, चंडीगढ़ ही है। और इसके बाद हम लोग क्या डिस्कस करेंगे, देखते हैं क्या डिस्कस करने वाले। पंजाब हरियाणा के बाद है हमारा उत्तराखंड। उत्तराखंड को मैप में देख लेते हैं। उत्तराखंड देखिए हमारा <coughs> सॉरी हरियाणा के बगल में हमारा क्या है? उत्तराखंड है। हरियाणा के बगल में क्या है हमारा? उत्तराखंड। यहाँ का capital है देहरादून। उत्तराखंड की राजधानी क्या है? देहरादून है। ठीक, अब देख लेते हैं कि उत्तराखंड से और क्या-क्या क्वेश्चन हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। तो देखिए उत्तराखंड की राजधानी देहरादून हम लोगों ने पढ़ लिया, लेकिन अगर यहाँ के सीएम की बात करें तो यहाँ के सीएम है त्रिवेंद्र सिंह रावत। कौन है? त्रिवेंद्र सिंह रावत। उत्तराखंड की स्थापना हुई थी 9 नवंबर सन 2000 को। कब हुई थी? 9 नवंबर सन 2000 को। इसको आप लोग याद कर लीजिए, छा उ झा, इनकी स्थापना छत्तीसगढ़, उत्तराखंड और झारखंड, इन तीनों की स्थापना 2000 में हुई थी और डेट भी इसी क्रम में है। एक तारीख को छत्तीसगढ़, नौ तारीख को उत्तराखंड और पंद्रह तारीख को झारखंड। तो याद कर लीजिए, छा उ झा इनकी स्थापना कब हुई थी? सन 2000 में हुई थी। उत्तराखंड में हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है? इंपॉर्टेंट ये है कि उत्तराखंड में है जिम कार्बेट नेशनल पार्क, ठीक। और यहीं पे है एक रूपकुंड झील। कौन सी झील है? रूपकुंड झील। इसे रहस्यमयी झील के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि यहाँ पर नर कंकाल पाए जाते हैं। रूपकुंड झील में क्या पाए जाते हैं? नर कंकाल, ठीक। और यहीं पे है टिहरी बांध। उत्तराखंड में कौन सा बांध है? टिहरी बांध है, जो कि इंपॉर्टेंट है, इसे मैंने यहाँ पे लिख दिया है। अब बात करते हैं हम लोग छत्तीसगढ़ के बारे में। देखिए, छत्तीसगढ़ का स्थापना हुआ था एक नवंबर सन 2000 में और यहाँ की capital है रायपुर। सीएम की बात करें तो यहाँ के सीएम है डॉक्टर रमन सिंह। फिर हमारा 15 नवंबर सन 2000 को झारखंड की स्थापना हुई थी। इनके capital capital है रांची और सीएम है रघुवर दास, ठीक। तो आई थिंक आप इसको याद रख लीजिए, छा उ झा, छत्तीसगढ़, उत्तराखंड और झारखंड, एक नवंबर, नौ नवंबर और पंद्रह नवंबर सन 2000, ठीक। इसको भी मैप में देख लीजिए आप लोग, छत्तीसगढ़ कहाँ पे है और झारखंड कहाँ पे है। ये देखिए मध्य प्रदेश है, मध्य प्रदेश से ही अलग हुआ था छत्तीसगढ़, ठीक। ये देख रहे हैं रीजन कौन सा है, छत्तीसगढ़ का है। और झारखंड देखिए ये है बिहार से अलग हुआ था झारखंड, ठीक। इसे याद रखिएगा कि झारखंड किससे अलग हुआ था, तो बिहार से, और मध्य प्रदेश किस, सॉरी छत्तीसगढ़ किससे अलग हुआ था, तो मध्य प्रदेश से। बिहार के पास ही है देखिए झारखंड, और इसका state capital कौन सा है, रांची है, और छत्तीसगढ़ का capital कौन सा है, रायपुर है, ठीक। आइए अगला डिस्कस करते हैं हम लोग। नेक्स्ट है हमारा राजस्थान। राजस्थान वेरी इंपॉर्टेंट, यहाँ से पिंक सिटी बोलते हैं जयपुर को। राजस्थान की capital क्या है, जयपुर, और इसे बोलते हैं पिंक सिटी, ठीक। यहाँ की सीएम है वसुंधरा राजे, जिन्हें मुख्यमंत्री ऑफ द ईयर का अवार्ड भी मिला था। आपको पता होगा इनके प्रशासन अच्छा है राजस्थान में, इसलिए उन्हें मुख्यमंत्री ऑफ द ईयर का पुरस्कार बोले तो सीएम ऑफ द ईयर. इसकी स्थापना कब हुई थी, तो 9 नवंबर 1956 को। राजस्थान की स्थापना कब हुई है, 9 नवंबर 1956 को। और राजस्थान में बहती है चंबल नदी, जिसपे है जवाहर सागर और राणा प्रताप सागर बांध। इंपॉर्टेंट है क्योंकि चंबल नदी पर कुल तीन बांध है, ठीक। गांधी सागर, जवाहर सागर, राणा सागर, ठीक। तो गांधी सागर जो है ये राजस्थान और मध्य प्रदेश देखेंगे तो आसपास है, और इसी चंबल नदी पर मध्य प्रदेश में गांधी सागर बांध है, ठीक। जबकि अगर हम लोग बात करें कि चंबल नदी पर राजस्थान में कौन से दो बांध है, तो जवाहर सागर है और राणा प्रताप सागर, ठीक। काफी इंपॉर्टेंट है और काफी कंफ्यूज भी करता है।
उसके बाद अगर हम लोग बात करें राजस्थान में हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंट है, तो राजस्थान में सबसे बड़ा मरुस्थल है थार का मरुस्थल। राजस्थान में भारत का सबसे बड़ा मरुस्थल है थार का मरुस्थल। और क्षेत्रफल की दृष्टि से, क्षेत्रफल की दृष्टि से बात करें तो राजस्थान सबसे बड़ा राज्य है। यहीं पे है सरिस्का और रणथंभौर भाग बाघ विहार। कौन सा है? सरिस्का और रणथंभौर बाघ विहार, ठीक। यहीं पे है केवलादेव राष्ट्रीय पक्षी विहार, माउंट आबू यहीं पर है और दिलवाड़ा का जैन मंदिर भी राजस्थान में है। खारे पानी की सबसे बड़ी झील सांभर भी है यहाँ पे और कृत्रिम झील डेबर भी है, ठीक। खाने, खारे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है? सांभर और कृत्रिम झील डेबर, ये दोनों कहाँ पे है? राजस्थान में है। अब जरा जब राजस्थान की इतनी उपलब्धियां तो राजस्थान को देख भी लेते हैं कि कौन सा रीजन है। ये देखिए हमारा राजस्थान, मैंने बोला था ना कि चंबल नदी यहीं पास में ही है। अब यही में है क्षेत्रफल की दृष्टि से। अच्छा आप देखिए आपको क्या लग रहा है कि सबसे ज्यादा कौन सा, सबसे बड़ा state कौन सा है? तो क्या दिख रहा है? राजस्थान का ही क्षेत्रफल सबसे बड़ा दिख रहा है ना। तो राजस्थान क्या है? क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य है। और यहाँ पे माउंट आबू, दिलवाड़ा जैन मंदिर, खारे पानी की झील, कृत्रिम झील डेबर, ठीक, सबसे बड़ा था मरुस्थल थार का मरुस्थल, और जवाहर सागर और राणा प्रताप सागर बांध है। और इसी के बगल में मध्य प्रदेश में जब चंबल नदी जाती है तो चंबल नदी पर कौन सा बांध है? गांधी सागर बांध। तो ये तीन बांध सीरियल से है, जवाहर सागर, राणा सागर, गांधी सागर, इंपॉर्टेंट है, ठीक। आइए अगला बात करते हैं हम लोग उत्तर प्रदेश के, ठीक, अपने state की बात करते हैं। तो देखिए उत्तर प्रदेश की राजधानी है लखनऊ और यहाँ के सीएम की बात करें तो योगी आदित्यनाथ हैं, ठीक। उत्तर प्रदेश की अगर हम लोग बात करें कि पुनर्गठन कब हुआ था तो 26 जनवरी 1950, जब हमारा संविधान लागू हुआ था पूर्णतया, यह हुआ था उत्तर प्रदेश राज्य का पुनर्गठन। और अगर हम लोग बात करें उत्तर प्रदेश अपना स्थापना दिवस कब मनाता है तो 24 जनवरी को, ठीक। अब कुछ लोग सोच रहे होंगे कि सामने यूपी पीसीएस का पेपर है, वीडियो का पेपर है, तो एक बात याद रखिए, इन सभी exam UP PCS, UP triple S C या वीडियो, सब जितने भी एग्जाम हैं इन सब में यूपी स्पेशल से क्वेश्चन जरूर बनने हैं। और यूपी स्पेशल मैंने आपको पढ़ाया है, आप लोग प्लेलिस्ट में जा करके यूपी स्पेशल के सारी चीज़ें देख सकते हैं कि यूपी का कौन सा कब कब नाम क्या क्या था, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, मैंने आपको बहुत ही ज़्यादा detail में बताया है। जैसे उत्तर प्रदेश के अगर हम लोग नाम की बात करें कि उत्तर प्रदेश का क्या नाम था, शुरुआत में क्या नाम था और बाद में उत्तर प्रदेश नाम पड़ा। अगर हम लोग बात करें तो 1833 में, 1833 में यूपी का नाम था आगरा प्रेसिडेंसी। यूपी का नाम क्या था? आगरा प्रेसिडेंसी। और उसके बाद अगर हम लोग बात करें तीन साल बाद 1836 में था उत्तर पश्चिम प्रांत। क्या था?
उत्तर पश्चिम प्रांत या बंगाल प्रेसिडेंसी का हिस्सा था उत्तर प्रदेश। फिर 1877 में हो जाता है उत्तर पश्चिम प्रांत आगरा एवं अवध। 1902 में हो जाता है आगरा एवं अवध का संयुक्त प्रांत। और 1937 में क्या होता है? संयुक्त प्रांत, ठीक। और 12 जनवरी 1950 को इसका नाम पड़ जाता है उत्तर प्रदेश। इसकी राजधानी की बात करें तो इसकी राजधानी भी पहले लखनऊ नहीं थी, सबसे पहले उत्तर प्रदेश की राजधानी थी आगरा। आपको पता है कि 1833 में आगरा प्रेसिडेंसी का हिस्सा था, ठीक। फिर बाद में होती इलाहाबाद और उसके बाद हो जाती है लखनऊ। लखनऊ होती है 1925 से लेकर के उत्तर प्रदेश की राजधानी क्या है? लखनऊ। तो काफ़ी डिटेल में वहाँ पे कवर किया गया, आप लोग चाहें तो देख सकें, देख सकते हैं। और उत्तर प्रदेश से तेरह जिलों को काट करके, उत्तर प्रदेश अगर ये हमारा उत्तर प्रदेश है तो यहाँ से तेरह जिलों को काटा गया और क्या बना दिया गया? उत्तराखंड 9 नवंबर सन 2000 में, ठीक। आइए अब हम लोग आते हैं टॉपिक पे, ज्यादा हो गया है। स्थापना दिवस कब मनाता है? 24 जनवरी को। अगर जनसंख्या की दृष्टि बात करें तो उत्तर प्रदेश सबसे बड़ा राज्य है। जनसंख्या की दृष्टि से उत्तर प्रदेश सबसे बड़ा राज्य है और भारत का सबसे लंबा प्लेटफॉर्म भी उत्तर प्रदेश में है, गोरखपुर। बहुत से Static GK हैं, यहाँ पे अगर कवर करने लगेंगे तो दो तीन पेज भर जाएगा, इसलिए आप यूपी स्पेशल देख लीजिएगा। आइए अब बात करते हैं बिहार का हम लोग, ठीक। बिहार की स्थापना हुई थी 1 अप्रैल 1936 को। अगर राजधानी की बात करें, राजधानी पटना है, सीएम है नीतीश कुमार, ठीक। बिहार में है शेर शाह सूरी का मकबरा, कहाँ पे है? सासाराम में। नालंदा विश्वविद्यालय विद्यालय जो कि राजगीर नालंदा में, या भी कहाँ पे है? बिहार में ही पड़ता है। तो अभी देखिए हमने उत्तर प्रदेश वगैरह नहीं देखा है, तो आइए देख लेते हैं। ये देखिए हमने लास्ट टाइम राजस्थान देखा था, अब देखिए यहाँ पे उत्तर प्रदेश है और यहाँ पे बिहार है। ये ऊपर का जो रीजन है यही काट के 9 नवंबर 13 जिलों को काटा गया था और 9 नवंबर सन 2000 को क्या किया गया था? उत्तराखंड एक नया राज्य बना दिया गया था, ठीक। और फिर ये है बिहार, बिहार से झारखंड को अलग कर दिया गया। तो आई होप कि आपको वीडियो समझ में आएगा। देखिए एक साथ अगर मैं सब कवर कर दूंगी तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा आपके लिए, इसलिए मैं इसको कम से कम 12-12, जैसे कुल 29 state है हमारे और 7 यूनियन state, तो आप लोग 3 वीडियो एक्सपेक्ट करिए। अगर कम में हो जाएगा तो कम में, अगला अगर आप लोग बोल दीजिए कि एक ही में पढ़ा दे तो मैं एक ही में सब कवर कर दूंगी, लेकिन ये है कि detail पढ़ाने के लिए थोड़ा टाइम लगता है और 17-18 मिनट का वीडियो काफ़ी होता है। तो आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। इसके आगे हम लोग कंटिन्यू करेंगे, यहीं से हम लोग को क्या देखना है, 29 state में से 10 हम लोगों ने कवर कर लिया है और 7 यूनियन state और बाकी 19 state अभी बचे हैं, इनको कवर करना है। तो तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, ठीक, और कमेंट करना मत भूलिएगा अगर आपकी कोई क्वेरी हो, ठीक। और अगर आपके वीडियो पे ऐड आता है तो ऐड को स्किप मत करिए, ऐड को पूरा देखा करें। Thank you.